जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। गृहस्थ तंत्र की इस तीसरी वीडियो में आप सबका स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे विषय के बारे में जिसके बारे में एक गृहस्थ व्यक्ति सबसे अधिक चिंतित रहता है। और वो विषय ये है कि घर के अंदर एक साधारण व्यक्ति को, एक गृहस्थ व्यक्ति को किसकी पूजा करनी चाहिए, किसकी स्थापना करनी चाहिए और किसकी पूजा से उसे लाभ होगा, किसकी पूजा उसके लिए श्रेयस्कर है, किसकी पूजा करने से उसे कोई भी प्रकार की तांत्रिक या सामाजिक बाधा नहीं होगी। इस वीडियो में आप लोगों को मैं यही बताने जा रहा हूँ और ना केवल बताऊंगा अपितु इसके उचित प्रमाण भी आपको दूंगा, उचित कारण भी इसके आपको बताऊंगा कि क्यों इनकी पूजा और क्यों इनकी स्थापना घर में होना आवश्यक है। सबसे पहले तो आप लोग ये जान लीजिए कि मैं किस देवता की बात कर रहा हूँ। काफ़ी सारे लोगों को आश्चर्य होगा कि गृह घर के अंदर एक गृहस्थ व्यक्ति इनकी पूजा कैसे कर सकता है, इनकी पूजा तो तंत्र में की जाती है। कुछ लोगों को आइडिया हो गया होगा कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। जी, मैं बात कर रहा हूँ बाबा काल भैरव की। तो अब हो सकता है यहाँ से अब लोगों का दिमाग दो तरफ चलना शुरू होगा। कुछ लोग ऐसे होंगे जो इस बात से एग्री करते होंगे, उनको पता कुछ नहीं है कि मैं क्यों बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी एग्री कर रहे होंगे क्योंकि गुरुजी ने बोला है तो सही ही होगा। दूसरे लोग वो होंगे जो यहीं से वीडियो को बंद करके निकल लेंगे कि भाई साहब ये तो बेवकूफ़ बना रहा है। लेकिन अगर आप लोग आगे इस वीडियो को देखते हैं तो आपको इसके उचित कारण मिलेंगे और उचित प्रमाण इसके आपको मिलेंगे कि क्यों बाबा काल भैरव की स्थापना घर के अंदर होनी आवश्यक है एक गृहस्थ व्यक्ति के लिए। मैं तंत्र की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। एक साधारण व्यक्ति जो गृहस्थ में है, जो पूजा पाठ करता है सिंपल, उससे तंत्र से कोई लेना देना नहीं है, उसके लिए भी गृह घर के अंदर काल भैरव बाबा की फ़ोटो, तस्वीर या फिर उनकी मूर्ति या फिर उनका विग्रह रखना आवश्यक है। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि काल भैरव केवल तंत्र के देवता नहीं है। काल भैरव के नाम में काल होने का एक एक अर्थ है, एक कारण है, और वो कारण ये है कि भगवान काल भैरव ने मृत्यु को पराजित किया हुआ है। मैं आप लोगों को अपना एक अनुभव बताता हूँ। आज से करीब ढाई साल पहले मैंने बाबा काल भैरव की एक प्रत्यक्षीकरण साधना की थी और उस साधना में कुछ विशेष नियमों का प्रयोग किया गया था। उस साधना के अंदर कुछ विशेष मंत्रों का प्रयोग किया गया था और वो काल भैरव की प्रत्यक्षीकरण साधना थी जिसका मंत्र जो था वो बाबा कपाल भैरव द्वारा दिया गया था। उस मंत्र के प्रभाव से मैंने ध्यान मार्ग में बाबा काल भैरव के दर्शन किए थे। साधना आरंभ करने से पहले मेरे मन में भी एक भाव था कि बाबा काल भैरव काले होंगे, कुत्ते पे बैठ के आएंगे और इस इस तरीके की बात होगी। लेकिन जब ध्यान में बाबा काल भैरव के जिस स्वरूप को मैंने देखा, वो स्वरूप ना मैंने कभी देखा था, ना मैंने कभी सुना था, ना मुझे उसके बारे में किसी ने बताया था। ध्यान में बाबा काल भैरव के जिस स्वरूप के मैंने दर्शन किए, वो स्वरूप एक दरबार में बैठा हुआ था और उस दरबार में एक बहुत ऊँचे सिंहासन पर, एक स्वर्ण के सिंहासन पर एक राजा के प्रकार का व्यक्ति बैठा हुआ था, जिसके करीब बीस भुजाएँ थी और उनके पैरों के नीचे एक व्यक्ति दबा हुआ था। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि आप कौन हैं? तो उन्होंने बोला कि मैं काल भैरव हूँ। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि आप ऐसे तो नहीं दिखते, क्योंकि मुझे तो कुछ और बताया गया था आपके बारे में। तो उन्होंने कहा कि ये मेरा मूल रूप है, ठीक है, ये मेरा मूल रूप है। वो रूप इतना शानदार था कि उसको देख के कोई व्यक्ति कह ही नहीं सकता कि ये व्यक्ति एक शमशान में पूजे जाने वाला देवता है, ये व्यक्ति तंत्र के अंदर आवाहन होने वाला देवता है। एक राजा के प्रकार से बैठा हुआ, जिसको जो पूरे राजसी ठाट बाट से बैठे हुए, बीस भुजाओं में बीसों प्रकार के अस्त्र शस्त्र और पैरों के नीचे एक और राजा लेटा हुआ। ये इतना विशाल और इतना भव्य रूप था बाबा का कि इसको देख करके ऐसा लगता था कि क्या हो गया, कि वो क्या था और हमने उसे क्या बना दिया। खैर, मैं अपनी अनुभव आगे बढ़ाता हूँ। इसके बाद मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि ये व्यक्ति जो आपके पैरों के नीचे है ये कौन है? तो उन्होंने कहा ये यमराज हैं। मैं दो मिनट के लिए आश्चर्यचकित रह गया। मैंने यमराज? तो उसके बाद जब मैं चुप रहा तो उन्होंने बोला कि मुझे काल भैरव ऐसे ही नहीं कहा जाता। काल भैरव का अर्थ है कि वो भैरव जो काल के ऊपर शासन करते हैं, वो भैरव जो यम के ऊपर शासन करते हैं। और स्पष्ट रूप से अगर कहा जाए तो वो भैरव जो मृत्यु के ऊपर शासन करते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने बिना मतलब के आप लोगों के दो मिनट ख़राब कर दिए, लेकिन ये अनुभव आज बताने के पीछे एक कारण है, क्योंकि मैं आज बात उसी संदर्भ में कर रहा हूँ जिस संदर्भ में मेरा ये अनुभव है। गृहस्थ, एक गृहस्थ व्यक्ति की क्या समस्या होती है? एक गृहस्थ व्यक्ति किसके लिए पूजा करता है? अगर मैं एक सामान्य व्यक्ति से पूछूं, एक सामान्य पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति से पूछूं, मैंने कहा कि भैया आपकी क्या मनोकामना है, तो उस व्यक्ति के तीन जवाब होते हैं। जितना मैंने देखा है, जितना मैंने देखा है लोगों से बात करके, उस व्यक्ति के तीन जवाब होते हैं कि भैया हमारे पैसे की समस्या दूर रहे, हमारे परिवार पे कोई संकट ना आए, कोई ऐसी बात ना हो, हमारे घर के लोग स्वस्थ रहें, हमारा परिवार स्वस्थ रहे, और तीसरी सबसे बड़ी समस्या कि हमें हमारे शत्रु पीड़ा ना दे, हमारा कोई बुरा चाहने वाला ना हो। यहाँ पे बाबा के जिस रूप की मैं वर्णन कर रहा हूँ, ये ऐसा नहीं है कि ये मेरा काल्पनिक रूप है। इसका प्रमाण मुझे आज से एक साल पहले मिला था। ठीक है, आज से एक साल पहले मैं किलकारी भैरव मंदिर गया था दिल्ली में। आप लोगों ने अगर दिल्ली में रहते हैं तो सुना होगा, या फिर अगर आप लोग गए हैं कभी तो आप लोगों को पता होगा कि दिल्ली में दो भैरव देवताओं के मंदिर हैं, एक है किलकारी भैरव, एक है दूधिया भैरव, और दोनों मंदिर पांडवकालीन हैं। ये दोनों मंदिर आपको दिल्ली के पुराने किले में मिलेंगे। यहाँ पर बाबा किलकारी भैरव को मदिरा का भोग लगता है और बाबा दूधिया भैरव को दुग्ध का भोग लगता है, दूध का।
ठीक है, तो मैं किलकारी भैरव गया, पहली बार गया था तो मैंने उतना ध्यान नहीं दिया। लेकिन दूसरी बार जब मैं किलकारी भैरव गया तो मैंने किलकारी भैरव के बगल में चांदी की टाँक बनी हुई देखी एक। उस टाँक के ऊपर मैंने देखा कि एक व्यक्ति के ऊपर में बाबा काल भैरव जो है सवारी कर रहे हैं, उसके ऊपर कंधे पे बैठे हुए। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये उससे ये वहाँ की फ़ोटो है जो बहुत रिस्क लेकर के मैंने नहीं खींची है। तो मैंने जब ये फ़ोटो देखी तो मुझे थोड़ा आश्चर्य हुआ। तो मुझे लगा हो सकता है विक्रम बेताल वाला सीन हो कि बाबा ने किसी को काबू करने के लिए उसके ऊपर बैठ गए हों। तो मैंने वहाँ पे पंडित जी से पूछा, जो वहाँ के महंत थे दीनानाथ जी, उनसे मैं मिला, उनसे मैंने पूछा, मैंने कहा कि ये बाबा किसके ऊपर बैठे हुए हैं? तो उन्होंने बोला ये यमराज हैं, ये बाबा का मूल रूप है। ये बात उन्होंने मेरे को बोली कि ये बाबा का मूल रूप है, ये यम देवता हैं ये, और ये यमराज की सवारी कर रहे हैं। इस टाक में आप देख सकते हैं कि एक तरफ बाबा का वाहन श्वान खड़ा है और दूसरी तरफ यमराज का वाहन महिष खड़ा है। ठीक है, और बाबा काल भैरव यमराज के कंधे पर बैठे हुए आराम से मौज में। तो इसे देख करके मुझे आज से एक साल पहले ये पता चला कि नहीं, मुझे जो दिखा वो भ्रम नहीं था, वो वास्तविकता थी और वहीं काल भैरव का मूल स्वरूप है, जो कि एक व्यक्ति के समस्त मनोकामनाओं को, समस्त दुखों को दूर कर सकता है, उसकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकता है। ठीक है, इसीलिए मैं ये बात बोल रहा हूँ कि घर के अंदर अगर आप किसी की स्थापना करना चाहते हैं तो आप बाबा काल भैरव के राजसिक रूप की स्थापना करिए, उस रूप की स्थापना करिए जिस रूप में बाबा काल भैरव यमराज की सवारी करते हैं। और अगर आप लोगों को वो तस्वीर नहीं मिल रही है तो आप लोग यहाँ से इसको ले सकते हैं, इसकी पूजा कर सकते हैं। अगर नहीं तो आप लोगों के लिए मैं एक डिज़ाइनर से बात करके उसके, उससे आपके लिए इस प्रकार की एक फ़ोटो बनवा के दे दूँगा। ठीक है, इसके तीन कारण हैं। जो मैंने जैसे कि बोला, एक गृहस्थ व्यक्ति पूजा पाठ जो है ना वो देख के करता है कि मेरे को कौन से देवता की पूजा करने से फ़ायदा होगा, कौन से देवता की पूजा करने से नुकसान होगा। इसीलिए किसी के घर में भी काल भैरव की फ़ोटो नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपको अकाल मृत्यु से भयभीत नहीं होना, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपके परिवार में किसी की अकाल मृत्यु ना हो, किसी के ऊपर कोई संकट ना हो, यदि आप चाहते हैं कि आपके परिवार में धन संपदा ऐश्वर्य बना रहे, और यदि आप चाहते हैं कि आपके शत्रु आपको पीड़ा ना दे सकें, तो आपको बाबा काल भैरव के इस रूप की स्वरूप की आराधना करनी चाहिए। जो देवता यमराज को परास्त करके यमराज के ऊपर शासन कर सकते हैं। आपको एक चीज़ और बताता हूँ मैं, हर प्रकार का रोग, हर प्रकार का ज्वर, हर प्रकार की महामारी और हर प्रकार के शारीरिक कष्ट ये यमराज के अधीन है, ये यमराज के गण हैं। तो जो व्यक्ति यमराज के ऊपर शासन करता है तो यमराज से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी बाधा आपके परिवार में नहीं हो सकती। पहला। दूसरा, बाबा काल भैरव के जिस स्वरूप की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ वो राजसिक स्वरूप है, यानी कि ऐसा स्वरूप जिसमें काल भैरव भगवान जो है वो राजा के स्वरूप में विराजमान है।
तो एक राजा की उपासना करेंगे जब आप जब आप एक राजा की सेवा करेंगे तो उसके आशीर्वाद से आपके परिवार में धन संपदा, ऐश्वर्य, वैभव सब कुछ बना रहेगा। और तीसरी बात कि जो व्यक्ति यमराज को पराजित कर सकता है, उसके लिए आपके शत्रुओं को काबू में रखना कोई बड़ी बात नहीं है। तो बाबा काल भैरव का ये राजसिक स्वरूप जो है, संपूर्ण रूप से एक गृहस्थ व्यक्ति के लिए उपयुक्त है। और अगर किसी को भी इसके प्रमाण चाहिए कि काल भैरव यमराज की सवारी कैसे करते हैं, क्यों करते हैं तो वो किलकारी भैरव मंदिर में जा करके वहाँ पर कुछ पुरातन दस्तावेज़ हैं, उनको देख सकता है। अगर उसकी जान पहचान वहाँ पर अच्छे लेवल की है तो नहीं तो उसको वहाँ का चौकीदार भी घुसने नहीं देगा। ठीक है। अब ये मत पूछना कि मेरी जान पहचान कैसे है, मैं नहीं बताने वाला। तो यही था आज की इस वीडियो के अंदर। आप लोग बेहिचक बाबा काल भैरव के इस राजसिक स्वरूप की आराधना करिए, इस राजसिक स्वरूप का ध्यान करिए। और ये मूल रूप से गृहस्थ व्यक्ति के लिए ही है। जो लोग ये कहते हैं कि काल भैरव भगवान की पूजा घर के अंदर नहीं करनी चाहिए या गृहस्थ व्यक्ति को नहीं करनी चाहिए, दुख होता है, कष्ट होता है, ये वीडियो उन लोग, सभी लोगों के लिए है कि उनमें से कोई भी व्यक्ति अगर सामर्थ्यवान हो तो इस मेरी इस बात को काट के दिखाए और प्रमाणित रूप से करके दिखाए कि ये है, ठीक है ना। अभी के लिए इस वीडियो में केवल इतना ही। बाबा की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे। जय श्री महाकाल, जय माँ भगवती।